Okay, so hello students, welcome to study with concepts. कैसे हैं सभी लोग? सो, देखिएगा यहाँ पर हम लोगों को इकोनॉमिक्स एंड मार्केटिंग के कुछ नए नए टाइप्स के क्वेश्चंस हमें देखने हैं। मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चंस लेके आया हूँ जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हम जो भी आज पढ़ेंगे उसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल की जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। सो, सभी स्टूडेंट्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। जो स्टूडेंट्स यहाँ पर DFCCIL की preparation कर रहे हैं वो इकोनॉमिक्स एंड मार्केटिंग के क्वेश्चंस को थोड़ा सा ध्यान से देखेगा। चलिए, सो क्लास स्टार्ट करने से पहले यदि अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भैया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा। पहला question देखिए क्या है, when a customer opens an account with a bank and if the account has a credit balance then the relationship is called. जब कोई ग्राहक बैंक में खाता खोलता है और यदि खाते में क्रेडिट शेष है तो उस रिलेशन को हम क्या कहते हैं ये हमें बताना है। सो, देखिएगा उस रिलेशन को कहा जाता है देनदार और लेनदार, means debtor and creditor. Clear है? जब कोई ग्राहक बैंक में खाता खोलता है और यदि खाते में क्रेडिट शेष है तो उस रिलेशनशिप को हम क्या कहेंगे, देनदार और लेनदार, means debtor and creditor. Clear? So option A यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट question देखिए क्या कह रहा है। नेक्स्ट question है which of the following is also known as time deposit. Very important question, ये exam में पूछा भी जा चुका है। क्लियर? सो मैं यहाँ लिख देता हूँ very important. So time deposit किसे कहा जाता है, निम्न में से किसे सावधि जमा के रूप में भी जाना जाता है? सो देखिएगा वो है फिक्स्ड डिपॉजिट। ठीक है, टाइम डिपॉजिट को ही हम क्या कहते हैं, फिक्स्ड डिपॉजिट कहते हैं, या आप ऐसा समझ लीजिए फिक्स्ड डिपॉजिट को ही हम क्या कहते हैं, टाइम डिपॉजिट कहते हैं। आपके पास यहाँ पर चार ऑप्शंस दिए जाएंगे question में, fixed deposit, saving deposit, current deposit या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो आपको पता होना चाहिए कि टाइम डिपॉजिट कहा जाता है किसे, फिक्स्ड डिपॉजिट को, एफडी को, है ना। हम इसे शॉर्ट में क्या कहते हैं, एफडी। ठीक है, इसी को हम क्या कहते हैं, टीडी मीन्स टाइम डिपॉजिट। आगे बढ़ते हैं, केवाईसी का फुल फॉर्म क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी ntpc के exam में भी केवाईसी का यहाँ पर फुल फॉर्म पूछा गया है किसी एक शिफ्ट में। सो केवाईसी का फुल फॉर्म होता है नो योर कस्टमर। अच्छा, यहाँ पर लिखा रहता है नो योर क्लाइंट्स, है ना, तो क्लाइंट यदि लिखा रहेगा तो आंसर गलत हो जाएगा। क्लाइंट की जगह क्या होना चाहिए, customer. Clear? So know your customer है केवाईसी का फुल फॉर्म। ठीक है, KYC stands for know your customer. आगे बढ़ते हैं, Which among the following body promoted Securities Trading Corporation of India Limited, that is STCI, jointly with the public sector banks? SEBI, Reserve Bank of India, IDBI Limited, ICICI Limited. So निम्न में से किस निकाय ने Securities Trading Corporation of India Limited को सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के साथ संयुक्त रूप से बढ़ावा दिया? सो वो है Reserve Bank of India. Clear? So Reserve Bank of India ने एसटीसीआई सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के साथ संयुक्त रूप से बढ़ावा दिया है। और एसटीसीआई का फुल फॉर्म क्या है? Securities trading sorry securities trading corporation of India limited. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following is the oldest stock exchange in the world? Very important, ये भी question exam में पूछे जा चुके हैं, एसएससी में भी आ चुका है ये तो। निम्न में से कौन विश्व का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है? तो आपको पता होना चाहिए लंदन स्टॉक एक्सचेंज। क्लियर? आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? London stock exchange is the oldest stock exchange in the world. आगे बढ़ते हैं। Money deposited with the bank become a debt due. Bank में जमा किया गया धन देय ऋण बन जाता है। हम क्या कहते हैं, किससे बन जाता है? ग्राहक से, फ्रॉम द कस्टमर. क्लियर? तो ऑप्शन में आपको ये भी लिखा रहेगा कि या तो कस्टमर या फिर बैंकर। नहीं, हमारा करेक्ट क्या होगा? कस्टमर से जो है बैंक में जमा किया गया धन देय ऋण बन जाता है या फिर डेप्ट ड्यू बन जाता है। किससे? ग्राहक से। किससे? कस्टमर से, फ्रॉम द कस्टमर. आगे बढ़ते हैं। Which of the following is the largest community in classification of e commerce? निम्न में से कौन ई कॉमर्स के वर्गीकरण में सबसे बड़ा समुदाय है? ये तो काफी इजी question है। B to B means business to business. Clear हो गया। चलिए, सो, निम्न में से कौन ई कॉमर्स के आ, का, वर्गीकरण में सबसे बड़ा समुदाय है? ठीक है, सबसे बड़ी कम्युनिटी है, लार्जेस्ट कम्युनिटी है, तो कौन सी? B to B. B to B means क्या होता है यहाँ पर? बी टू बी मीन्स क्या होता है? Business to business. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट question देखिए। The types of business to business e commerce are. Business to business e commerce के प्रकार डैश हैं। तो देखिए direct selling and support to business, ये एक बी टू बी का क्या है? टाइप है। इंडस्ट्री पोर्टल एक क्या है? बी टू बी का टाइप है। Information sites about an industry, ये भी एक क्या है? बी टू बी का टाइप है। सो हम यहाँ पर क्या करेंगे? All of the above. Clear? So the types of business to business e commerce are direct selling and support to business, industry portals and information sites upon and about an industries. Clear? So option D यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव। आगे बढ़ते हैं। Money lent for more than one days but less than fifteen days, ये question तो मैं पहले भी करवा चुका हूँ। उसे हम क्या कहेंगे? एक दिन से अधिक लेकिन पंद्रह दिनों से कम समय के लिए उधार दिया गया धन क्या कहलाता है? नोटिस मनी कहलाता है। क्या कहलाता है सर? नोटिस मनी कहलाता है। वेरी इंपॉर्टेंट question है। एक दिन से अधिक लेकिन पंद्रह दिन से कम समय के लिए उधार दिया गया धन क्या कहलाता है? नोटिस मनी कहलाता है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। Commercial papers were first issued in the Indian money market in. भारतीय मुद्रा बाजार में सबसे पहले वाणिज्य पत्र जारी किए गए थे। कब किए गए थे? 1990 में। क्लियर? सो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा कि भारतीय मुद्रा बाजार में सबसे पहले वाणिज्यिक पत्र जारी किए गए थे कब? 1990 में। आगे बढ़ते हैं, what is correct about treasury bills in India, ये भी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। सो, भारत में ट्रेजरी बिल के बारे में क्या सही है? तो देखिए वे भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जारी किए जाते हैं, बिल्कुल सही है, ठीक है, ये आरबीआई द्वारा ट्रेजरी बिल्स जारी किए जाते हैं। निवेशक को वापसी परिपक्वता मूल्य और निर्गम मूल्य के बीच का अंतर है, बिल्कुल सही है, है ना। सो आरबीआई तीन अलग-अलग परिपक्वताओं के लिए T bill means treasury bill जारी करता है। कैसा कैसा तीन अलग-अलग परिपक्वता कैसे हैं, जैसे कि डिफरेंट आपकी मैच्योरिटीज कैसी हैं, 91 days, 182 days and 364 days. Clear. Treasury bill कम से कम पच्चीस हजार रुपए की राशि के लिए उपलब्ध है। क्लियर हो गया। सो बिल्कुल यहाँ पर ट्रेजरी बिल के सभी जो पॉइंट्स लिखे हैं ये बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। सो आपको इस प्रकार का यहाँ पर देखने को मिल सकता है कि ट्रेजरी बिल जो है वो आरबीआई इशू कराती है, ठीक है। ट्रेजरी बिल कम से कम पच्चीस हजार रुपये की राशि उसमें होनी चाहिए। ट्रेजरी बिल जो है वो अलग-अलग तीन, डिफरेंट डिफरेंट मैच्योरिटीज उसमें होती हैं, 91 days, 182 days and 364 days, इस प्रकार से। And the return to the investor is the difference between the maturity value and issue price. Clear. चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following rates are decided by the market not by RBI. निम्न में से कौन सी दर है जो आरबीआई द्वारा नहीं जबकि बाजार द्वारा तय की जाती है? ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट question. ऐसी कौन सा रेट है, ऐसा कौन सा रेट है, ऐसी कौन सी दर है जो आरबीआई द्वारा नहीं जारी की जाती लेकिन मार्केट द्वारा जो है वो दर यहाँ पर तय की जाती है, तो वो है इन्फ्लेशन रेट। हम हिंदी में इसे क्या कहेंगे? मुद्रास्फीति रेट, ठीक है। और इन्फ्लेशन मैं पढ़ा चुका हूँ प्रीवियस क्लासेस में, जिसने नहीं देखी वो प्रीवियस क्लास आप लोग देख सकते हैं। सो इन्फ्लेशन रेट एक ऐसा रेट है जो कि आरबीआई द्वारा तय नहीं किया जाता, किसके द्वारा तय किया जाता है, किसके द्वारा डिसाइड किया जाता है? मार्केट द्वारा। क्लियर। नेक्स्ट question देखिएगा, the regulatory authority of India for all insurance companies in India IRDA has its headquarter in. Bharat में सभी बीमा कंपनियों के लिए भारतीय नियमितता प्राधिकरण आईआरडीए के पास है, तो उसका मुख्यालय है कहाँ, ये हमें बताना है। क्लियर। भारत में सभी बीमा कंपनियों के लिए आईआरडीए के पास है प्राधिकरण, तो ये इसका आईआरडीए का हेडक्वार्टर कहाँ है ये हमें बताना है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट question है, ये अभी ntpc में भी पूछा गया था, ठीक है, और एसएससी में भी कई बार पूछा जा चुका है। तो आपके DFCCIL में बिल्कुल बिल्कुल आने के चांसेस हैं कि आईआरडीए का जो हेडक्वार्टर है वो है हैदराबाद में। हैदराबाद कहाँ? तेलंगाना। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following is the rate of interest which a central bank charges on the loans and advance provided to commercial banks.
निम्न में से कौन सी ब्याज दर है जो एक केंद्रीय बैंक ऋण पर शुल्क लेता है और वाणिज्यिक बैंकों को अग्रिम प्रदान करता है? सो वो क्या है? बैंक रेट। वो क्या है? बैंक रेट। क्लियर हो गया। सो बिल्कुल यहाँ पर आपका ऑप्शन सी जो है करेक्ट हो जाएगा कि बैंक रेट एक ऐसी रेट है जो एक केंद्रीय बैंक ऋण पर शुल्क लेता है और वाणिज्यिक बैंकों को अग्रिम प्रदान करता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट question देखिएगा, dash is the rate of rate at which commercial banks borrows rupees from RBI. Dash वह दर है जिस पर वाणिज्यिक बैंक आरबीआई से रुपए उधार लेता है, तो वो कहलाता है क्या? रेपो रेट। ठीक है, रेपो रेट एक ऐसा रेट है जिस पर जो कमर्शियल बैंक होते हैं वो आरबीआई से क्या लेते हैं? उधार लेते हैं, जिसे हम कौन सा रेट कहते हैं? Repo rate. रेपो रेट पर ही कमर्शियल बैंक जो है वो आरबीआई से उधार लेते हैं। क्लियर। चलिए, RBI declares its monetary policy. तो आरबीआई जो है वह अपनी मॉनेटरी पॉलिसी कब डिक्लेयर करती है? क्वार्टरली, क्वार्टरली है ना, तिमाही तिमाही में क्या करती है ये अपनी मॉनेटरी पॉलिसी जो है आरबीआई डिक्लेयर करती है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर दे रखा है ALM stands for. ALM का यहाँ पर फुल फॉर्म क्या है, ये अब आप लोगों के लिए होमवर्क है, इसका आंसर आप लोगों को मुझे कमेंट सेक्शन में देना है, कमेंट बॉक्स में देना है। मैं सभी का यहाँ पर देखूंगा कि यहाँ पर आप लोग ALM का फुल फॉर्म क्या बताते हैं। Clear, option A B C D आपके पास दे रखा है, सो आप लोगों को बताना है कि ALM का फुल फॉर्म क्या है। क्लियर, चलिए, सो आ, ये आप लोग के लिए होमवर्क है। आई होप आप लोग होमवर्क का आंसर बिल्कुल देंगे, अदरवाइज मैं नेक्स्ट क्लास में तो इसका आंसर बताऊंगा ही। क्लियर, चलिए, अगर आज की क्लास अगर अच्छी लगी हो तो भैया लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा क्लासेस कैसी लग रही हैं। होमवर्क जो है वो आप लोग मुझे बताइएगा, है ना, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दीजिएगा। अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा। और इंपॉर्टेंट चीज़ क्या, टेलीग्राम चैनल आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि जो भी अभी हमने पढ़ा है उसकी पीडीएफ मैं आप लोगों को कल टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा। टेलीग्राम चैनल की जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। ठीक है, चलिए, सो आज के लिए हम लोग इतना रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much.